कैसे है दोस्तों, मैं हूं चंद्रेश ठाकुर और आप देख रहे हैं हमारी अपनी YouTube channel drchandreshwave। तो आज जो है फ्राइडे सात तारीख है और सेवन्थ ऑफ जून के दिन में हम जो है portfolio को रिव्यू करेंगे। साथ ही साथ में हमने जो कुछ भी ये वीक में किस तरह का काम रहा, बहुत ही बिजी वीक रहा, हार्ट बीट बढ़ाने वाला वीक रहा और बहुत ही थोड़ा सा एक हाई टेंशन वीक जो है ये गया है, गुजरा है, ठीक है। तो अभी दोस्तों देख लेते हैं आज के दिन में देखिए सोलह हजार इकहत्तर रुपए के आसपास का अपना जो है आज portfolio में थोड़ा बाउंस आया है और 2.14% के आसपास का हमें जो है जंप देखने को मिला है। तो फाइनली ओवरऑल इस मंथ में हम जो है portfolio में कहीं हमें लग रहा था कि हम लोग माइनस में नेगेटिव चले गए हैं, उसको हम रिकवर करके वापस जो है पॉजिटिव आ गए हैं और सत्रह हजार दो सौ अस्सी रुपए के आसपास का पॉजिटिव हमें दिखा रहा है portfolio में। आठ नौ तारीख अभी दो दिन जो है छुट्टी रहेगी, ठीक है। तो दो दिन की छुट्टी के बाद हम लोग जो है वापस मिलेंगे सोमवार को, उस दिन हम देखेंगे। अभी दोस्तों portfolio में और तो कुछ आज जो है सेल अच्छा चला, भेल भी तीन परसेंट के आसपास चला है, जी पावर भी चला है, ए बी कैपिटल भी चला है, ठीक है। बाकी बचा जोमेटो, तो वो तो वैसे भी आराम कर रहा है इस जोन में। तो अभी मेरा एक बात मुझे बोलना था आपको, इवन मैं अगर बात करूं सर, सभी स्टॉक स्पेसिफिक और उसके बारे में, उससे पहले निफ्टी को हम देख लेते हैं एक बार। वीकली सीरीज का वीडियो जो है इस बार मैं नहीं डाल पाऊंगा। तो निफ्टी में दोस्तों देखिए यहाँ पर ये जो नीचे बना है उसको इसने फोर्थ नंबर का वेव कैलकुलेट किया है। तो यहाँ पर ये निफ्टी अगर ऊपर जाएगा तो भी इतना ज्यादा ऊपर नहीं जा पाएगा, मे बी पॉसिबल है कि यहां तक चला जाए और उसके बाद में इसको वापस आना पड़ेगा। जो है ये एक बार जो यहाँ पर टच करके निकला है तो पॉसिबिलिटी बहुत ज्यादा है कि एक बार जो है उसको नीचे आना पड़ेगा। अगर हम देखें, अगर ये वाकई में फोर आवर टाइम फ्रेम में कंसोलिडेशन इसका हुआ है तो फोर आवर टाइम फ्रेम के हिसाब से अगर गिने तो इसका काम खत्म हो चुका है, बट अगर हम इसको डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से गिने तो अभी भी इसका काम जो है बाकी है, ठीक है। यहाँ पर मैं इस सारी चीजों को हटा दूंगा तो हम इसको अच्छे से देख पाएंगे, ठीक है। क्योंकि बहुत आ, बड़ा इंडेक्स है अपने देश का, तो पॉसिबिलिटी है कि ये जो है इसका काम फोर आवर टाइम फ्रेम में हो चुका हो और यहां से फोर आवर टाइम फ्रेम के टारगेट के हिसाब से ये अगर ऊपर निकल गया तो दोस्तों हम इसको मानेंगे बीस से तीस परसेंट जो है निफ्टी ऊपर चला जाएगा। बहुत बड़ी बात मैं बोल रहा हूं यहां पर, बट बीस परसेंट के आसपास जो है निफ्टी ऊपर चला जाएगा अगर यहीं से अगर ये चला गया। अगर इसने वापस से एक बार टच करने के लिए यहां नीचे आया, अगर वापस से नीचे टच करने के लिए एक बार आया तो दोस्तों इसका टारगेट बढ़ जाएगा और ये जो है तीस हजार के लेवल के आसपास जाने की कोशिश करेगा। उसके बाद में तब तक जो है निफ्टी नहीं रुकेगा, ठीक है, ये बहुत बड़ी बात है और मैं आपको बहुत सोच समझ के बता रहा हूं। अगर निफ्टी यहां से नीचे आया और यहां फिर से इसको रिटेस्ट कर लिया, इस जोन को, नीचे ज्यादा जाने वाला नहीं है, बट इस जोन को रिटेस्ट करने के लिए वापस आया, कोई भी न्यूज लग गया या कुछ भी हुआ उसकी वजह से, तो समझ लीजिए कि ये जो निफ्टी है यहां से ऊपर की साइड में जब चलेगा तो तीस हजार के आसपास चला जाएगा। ठीक है, और अगर ये यहां से यहीं से ही ऊपर चला गया तो भी जो है चौबीस पच्चीस हजार के आसपास ऊपर जाने की इसकी संभावनाएं मुझे लग रही है अभी भी। ठीक है, क्योंकि फोर आवर टाइम फ्रेम में तो वैसे भी इसका काम हो चुका है। पहले मुझे लग रहा था कि ये अगर डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से अगर नीचे आएगा, बट एक भी बार इसने जो है डेली टाइम फ्रेम में क्लोजिंग के लिए अभी कंफर्मेशन इसका नहीं मिला है। ठीक है, ये आया और जस्ट टच एंड गो हुआ है, तो इसके हिसाब से हम मानेंगे कि ये फोर आवर टाइम फ्रेम में काम हुआ और नॉर्मली ये जनरली फोर आवर टाइम फ्रेम में ही काम करता है, थ्री आवर फोर आवर, और फिर वापस जो है ऊपर चला जाता है। तो अभी हम फोर आवर के हिसाब से गिनेंगे तो यहां पर दोस्तों आपको जो है एक अच्छा काम करना है। अगर यहां से ऊपर चलता है निफ्टी तो ये स्टॉप लॉस मानकर यहां से हम लॉन्ग करेंगे निफ्टी को, और यहां से अगर हमें लगता है घूमता हुआ नीचे आता हुआ तो इसी पॉइंट को स्टॉप लॉस रखकर हम इसको शॉर्ट मारेंगे। तो लॉन्ग एंड शॉर्ट दोनों में स्टॉप लॉस अपना कॉमन बैठ रहा है, और अगर ये ऊपर की साइड में चलता है तो भी स्टॉप लॉस वही रहेगा, नीचे की साइड में आता है तो भी स्टॉप लॉस वही रहेगा। ठीक है, दोनों साइड में स्टॉप लॉस अपना कॉमन बैठ रहा है और अच्छे लेवल पे है। अगर हम बात करें, देखिए ये वीक जो था मुझे एक बार के लिए लगा कि शायद अपना कैपिटल फंस गया आने वाले आठ नौ महीने तक। और निफ्टी जो है अगर मैं बात करूं तो निफ्टी यहां पर मुझे नहीं लग रहा है कि अभी आठ नौ महीने की वेट करने के लिए ये यहाँ पर रुकेगा, क्योंकि ऑलरेडी ये कहीं पर गया नहीं है दोस्तों। बीस बाईस हजार की अगर मैं बात करूं तो ये पिछले छह महीने से इसी जोन में घूम रहा है। अगर मैं बात करूं छह सात महीने से इसी जोन में इक्कीस हजार, बाईस हजार, इक्कीस हजार, बाईस हजार ऊपर नीचे ऊपर नीचे उठा पटक हो रही है। तो फाइनली मुझे लग रहा है कि इस रेंज को इसने ब्रेक किया है और ये रेंज ब्रेक करने के बाद निफ्टी अभी मुझे लग रहा है कि ऊपर की साइड में ये पच्चीस हजार, छब्बीस हजार के जोन में जाने की जो है ये तैयारी कर रहा है। अगर यहां से लगता है नीचे आ रहा है, अगर ये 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 जोन को रिटेस्ट करने के लिए आ रहा है तो शॉर्ट हमें जरूर बनाना है इस पॉइंट को स्टॉप लॉस रखकर। तेईस हजार तीन सौ पचास के पॉइंट को स्टॉप लॉस मानकर हमें इसको शॉर्ट भी बनाना है। ऐसा नहीं है कि हम जो है पॉजिटिव बायस के साथ चले जाए और फिर जो है अपना जो है एक अपॉर्चुनिटी जो है एक अच्छे ट्रेड की वो मिस कर जाए। ठीक है, तो निफ्टी में बात हो गई, बैंक निफ्टी में भी देख लेते हैं। बैंक निफ्टी भी देखिए अच्छा खासा चल रहा है और आज के दिन में भी देखें तो अभी भी इसने जो है जो रिसेंटली एक स्विंग हाई लगाया था उसको ब्रेक नहीं किया था। अगर दोस्तों यहाँ से नीचे आता है बैंक निफ्टी तो ये रेड लाइन जो अपनी है अभी भी 49,200 के नीचे आता है, तब जाकर हम इसमें शॉर्ट पोजीशन जो बिल्डअप करेंगे। अदरवाइज हम लोग वेट करेंगे ये वाले 51,000 के पॉइंट को ऊपर ब्रेक होने तक, ठीक है। ये ब्रेक होने के बाद में ही हम जो है नई पोजीशन लेंगे और तब जाकर हमें जो है उसमें लॉन्ग पोजीशन बिल्डअप करेंगे, ठीक है। निफ्टी बैंक निफ्टी का बात हो गया मोटा मोटी, और उसके बाद में अभी स्टॉक स्पेसिफिक जो चार पांच स्टॉक हम हर रोज डिस्कस करते हैं। देखिए गोल्ड में मैंने बोला था 68,000 के आसपास आ सकता है, अभी भी 72,000 के आसपास है, अभी भी नीचे आ सकता है ये, इसमें उठा पटक हो सकती है अभी भी गोल्ड में नीचे की साइड में, ठीक है। यहाँ पर मैंने बोला था कि इसको 74,000 के आसपास से नीचे की साइड में ये आएगा और 71,000 और उसके बाद में जो है सेवनटीन थाउजेंड, सॉरी 70,000 और उसके बाद में लास्ट में जो है 68,000 तक के लेवल इसमें आते हुए दिखाई दे सकते हैं। उसके बाद में एबी कैपिटल तो हर जगह पर अभी हमें नजर आ रहा है स्टॉक में। अगर मैं बात करूं अच्छे अच्छे स्टॉक है वो जो ये राइज है अभी करेक्टिव राइज में कैलकुलेट कर रहे हैं। अगर नीचे आता है दोस्तों तो हमें तैयार रहना है इस जोन के आसपास खरीदने के लिए, ठीक है। कौन से जोन के आसपास? यहाँ पर ये, ये जो जोन अपना बैठ रहा है यहाँ पर दो सौ रुपये के आसपास अगर एबी कैपिटल वापस आता है और हमें दिखता है आता हुआ तो हमें जरूर इसमें बाय करके जाना है, खरीद के जाना है। भेल में भी ऐसा ही है, भेल में देखिए मुझे लग तो नहीं रहा है कि नीचे आएगा इस जोन में वापस, बट अगर आता है, अगर दिखाई देता है आता हुआ, ठीक है, क्योंकि ये अगर ये हुआ, ये बी है तो वापस सी बनाने के लिए नीचे जरूर आएगा, और अगर आता हुआ दिखता है तो हमें इसको जो है खरीदना ही है। G power India limited same scenario उसमें है, यहाँ पर जो राइज है वो करेक्टिव राइज अभी भी नजर आ रहा है, उसमें भी नीचे आएगा और ये काम करने के बाद आराम से ऊपर जाएगा। उसके बाद में लास्ट में जो है steel authority of India SAIL, तो इसमें भी जो है ये ए वेव बना है और ये बी वेव है, करेक्टिव राइज है, सब में करेक्टिव राइज है और नीचे स्टॉप लॉस रखकर हम चलेंगे और नीचे के जोन में स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया आता है तो इसको हम लोग जो है शॉर्ट करके, सॉरी इसमें जो स्टॉप लॉस बनाएंगे और वहां पर उस स्टॉप लॉस के आसपास हम जो है कहीं ना कहीं एग्जिट होने की कोशिश करेंगे दोस्तों, ठीक है। लास्ट में जोमेटो, तो जोमेटो का तो मैं पहले से बता रहा हूं कि यहां पर आएगा 146, 145 के आसपास, आराम से रुकेगा, काम करेगा, छह महीने आठ महीने का इसका पीरियड है वो खत्म करेगा, उसके बाद में ऊपर की साइड में निकलना चालू होगा। तो यहां पर मैंने ऑलरेडी निफ्टी, बैंक निफ्टी, गोल्ड के बारे में बात कर लिया, एबी कैपिटल, भेल, जी पावर, सेल, जोमेटो सब में बात कर लिया। अभी दो जो चीजें थी, एक बंधन बैंक, देखिए बंधन बैंक में कहीं ना कहीं ऊपर की साइड में मूवमेंट चालू हुई है, अगर ये चलता है तो 215 से 230 के जोन में जाने की कोशिश करेगा, उसको ब्रेक करेगा तो फिर से मैं बता दूं 260 से 300 के जोन में भी बंधन बैंक जा सकता है।
उसके बाद में विप्रो, तो विप्रो देखिए यहाँ पर इसने शुरुआत कर दी है दोस्तों। मैं गलत नहीं बोलूंगा, विप्रो जो है ऊपर साढ़े पांच सौ से लेकर साढ़े सात सौ के जोन में जाने के लिए अभी रेडी हो चुका है। अभी इसमें कोई गुंजाइश नहीं है, कोई शक नहीं है मुझे कि विप्रो आने वाले वक्त में सात सौ, साढ़े सात सौ से आठ सौ रुपए के आसपास चला जाए बहुत ही जल्द। ठीक है, दोनों टाइम फ्रेम में इसने ब्रेकआउट दिया है, हजार रुपए तक भी जा सकता है विप्रो। जहां पर भी बाय ऑन डीप है, मौका मिलता है वहां एंट्री बना लीजिए विप्रो के अंदर। ठीक है, तो विप्रो में भी मेरी बात हो गई, बंधन बैंक में भी हमारी बात हो गई और सारी चीजों के बारे में हमने डिस्कस कर लिया। इसके अलावा कोई आपको क्वेश्चन है, क्वेरी है, आप डेफिनेटली जो है पूछ सकते हैं। अगर दोस्तों गवर्नमेंट के स्टॉक नीचे आते हैं आने वाले वीक में, एक दो वीक में अगर धीरे धीरे करके उसमें थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग आता है, जो कि मुझे लग रहा है कहीं ना कहीं कि धीरे धीरे करके वो नीचे आएंगे, तो उस वक्त पे जल्दबाजी में, हड़बड़ी में बेचना नहीं है। हाँ, बेचना है तो ऊपर के लेवल में आप बेचिए, बेचना है तो आप ऊपर के लेवल में बेचिए। कैसे ऊपर के लेवल में बोल रहा हूं कि यहां पर आप इसको 280 पे बेच पा रहे हैं तो बेचिए, जरूर बेचिए, यहां पर इस जोन में बेचिए। ठीक है, उसके बाद में अगर नीचे आ जाता है तो उस जोन में आपको नहीं बेचना है। 220, 230 पे खरीदने का जोन है, बेचने का जोन नहीं है। ठीक है, क्योंकि उसकी स्टोरी बहुत बड़ी है, इसकी कहानी बहुत बड़ी है, बड़ी टाइम फ्रेम से घूम रहा है, ये कोई छोटा मोटा खेल नहीं है। मैं पहले से आपको बता रहा हूं, ये स्टॉक हजार बारह सौ के लेवल के लिए निकला है, अभी से मैं आपको बता दूं, यहीं से ही। ठीक है, मैं अस्सी नब्बे रुपए पे आसपास बोलता था कि 10 गुना होने वाला अगर आपको कोई एक स्टॉक चाहिए तो भेल को उठाइए, सेल को उठाइए। दोनों स्टॉक जो थे मैं अस्सी नब्बे रुपए के आसपास बोलता था यूट्यूब पे आकर। ठीक है, तो यहीं पर मैं वीडियो को खत्म करता हूं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम दोस्तों।